सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे पाठ सत्रह, मेरी किताब। माँ ने वीरू को एक संदेश देकर अपनी बहन के पास भेजा। जो ये वीरू है, इसकी माँ ने एक संदेश दिया, यानी एक मैसेज दिया और उसे अपनी बहन के पास भेजा, यानी वीरू की मौसी के पास। मौसी ने प्यार से वीरू को अंदर बुलाया और बैठक में ले गई। ये वीरू की मौसी हैं, ये वीरू को अपने साथ अंदर ले गई। बैठक में कदम रखते ही वीरू अचरज से ठिठक गई। अचरज यानी आश्चर्य से, ठिठक गई यानी आश्चर्यचकित रह गई। उसने सोचा, बाप रे, इतनी सारी किताबें! क्योंकि अंदर कमरे में क्या थी, बहुत सारी किताबें थी। आपने देखा होगा ना, लाइब्रेरी में अगर आप कभी जाते हो तो वहाँ क्या होती है, शेल्फ होती हैं और उसमें बहुत सारी बुक्स होती हैं। तो वो इतनी सारी किताबें देखकर आश्चर्यचकित हो गई। वहाँ नीचे से ऊपर तक किताबों से भरे खानों वाली दो लंबी दीवारें थी, यानी इस तरह की दो दीवारें थी जिनमें बहुत सारे खाने थे और उनमें बहुत सारी किताबें थी। वह आंखें फाड़े देखती रही उन किताबों को। अंत में उसने साहस करके पूछा, यानी हिम्मत करके पूछा, क्या आपके पास बच्चों के लिए भी किताबें हैं? मौसी ने कहा, हाँ, यह देखो, यह वाला खाना और यह वाला खाना। ये जो इस तरह से डिवाइड कर रखे हैं ना पोर्शंस, उसमें मौसी ने बताया कि ये वाला खाना या ये वाला खाना बच्चों का है। वीरू ने हैरानी से कहा, इतनी सारी किताबें, मेरे पास तो इतनी किताबें नहीं हैं। मौसी ने कहा, यदि तुम चाहो तो मैं पढ़ने के लिए तुम्हें कुछ किताबें दे सकती हूँ। अगर तुम्हारा मन कर रहा है तो मैं तुम्हारे के लिए कुछ किताबें निकाल देती हूँ। तुम्हें किस तरह की किताबें सबसे अधिक पसंद है? वीरू ने, मौसी ने वीरू से उसकी उनकी चॉइस पूछी। वीरू ने धीरे से कहा, मुझे नहीं मालूम। मौसी ने एक किताब निकालकर वीरू को पकड़ाई और कहा, तुम यह किताब पढ़कर देखो। अब वीरू की जो मौसी थी उन्होंने अपनी चॉइस से किताब निकाल के उसको दी और बोला, तुम इसे पढ़कर देखो। वीरू घबराकर पीछे हटी और बोली, बाप रे, यह तो बहुत मोटी है। वो किताब बहुत मोटी थी तो वीरू ने सोचा ये तो बहुत मोटी किताब है, मैं इसे कैसे पढ़ पाऊंगी। मौसी ने सुझाव दिया उसको, आ, मौसी ने वीरू को सुझाव दिया, अच्छा तो फिर शायद यह वाली ठीक रहेगी। उन्होंने कोई और किताब निकाल के दी। वीरू बोली, यह बहुत बड़ी है, मेरे बस्ते में नहीं आएगी। मौसी ने एक तीसरी किताब दिखाई, और इसके बारे में क्या ख्याल है, यानी इसके बारे में तुम्हारी क्या राय है, ख्याल मतलब क्या राय है। वीरू ने किताब के पन्ने पलटे, यह फैसला किया, इसमें पढ़ने के लिए बहुत कम है। अब जो दूसरी किताब उठाई तो उसमें क्या था, उसमें उसको लगा इसमें पढ़ने के लिए बहुत कम चीज़ें हैं, इतनी छोटी छोटी तस्वीरें।
और यह किताब बहुत पतली है। यानी वीरू जो क्या थी, अलग सभी अलग अलग किताबों में अलग अलग कमियां निकाल रही थी। कोई उसको पढ़ने में बहुत मोटी लग रही थी, कोई बहुत कम थी, किसी में तस्वीरें नहीं थी। मौसी ने कहा, वीरू, मुझे तो लगता है कि तुम्हारे लिए किताब नहीं चुन सकती, कि मैं तुम्हारे लिए किताब नहीं निकाल पाऊँगी। ऐसा करना, अगली बार जब तुम आओ तो अपने साथ एक फुट्टा ले आना। फुट्टा समझ में आता है? जिसे लंबाई नापने के लिए यूज़ करते हैं, जैसे स्केल। वीरू ने पूछा, फुट्टा क्यों, स्केल क्यों? मौसी ने हंसकर कहा, तुम्हें जितनी मोटी किताब चाहिए तुम नाप कर ले लेना, ठीक है ना? मौसी ने एक व्यंग कसा, व्यंग मतलब उससे एक मजाक किया कि तुम हर चीज़ में कोई मोटी है, कोई पतली है, कोई छोटी है, किसी में बुक में पेज नहीं है, किसी में पिक्चर्स कम है, तो तुम अगली बार फुट्टा लेके आना, जैसी तुम्हें पसंद हो उतनी नाप के ले लेना। वीरू ने माँ के भेजे हुए कागज़ को मेज़ पर रखा और भाग खड़ी हुई। वीरू को जो मौसी ने एक संदेश दिया था वो कागज़ उसने मौसी की मेज़ पर रखा, वहाँ से भाग गई। अच्छी लगी ना आपको स्टोरी? अब आपको इस स्टोरी की वीडियो बनानी है, जैसे मैम ने वीडियो बनाई है ना, आपको भी इस तरह से इसकी रीडिंग वीडियो बनानी है। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।